नमस्कार दोस्तों, ध्यान मार्ग में मैं ममता आप सभी लोगों का स्वागत करती हूँ और उम्मीद करती हूँ कि आज का ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आएगा। तो दोस्तों, जैसे कि शिवरात्रि का महापर्व बहुत ही नज़दीक है तो बहुत सारी वीडियोस अपलोड हुए हैं यूट्यूब पे और आर्टिकल्स भी आए हैं, पर हर वीडियो में एक ही बात मैं देख रही थी कि 21 को है, कोई कहता है कि 22 को है, कोई कहता है कि 20 को है। अब अपने अपने कई उत्तर भारतीय लोग और दक्षिण भारतीय लोगों में भी कई जगह पे मतभेद हो जाता है, क्योंकि उनके जो पंचांग होते हैं वो अलग-अलग तरीके के होते हैं। पर इस बार जो शिवरात्रि है वो एक ही दिन पर है, 21 फरवरी को। तो दोस्तों, आज मैं शिवरात्रि के डेट से ज़्यादा आप लोगों से इस बारे में बात करना चाहती हूँ कि शिवरात्रि को क्यों मनाया जाता है, कब से मनाया जाता है और इसका महात्म्य क्या है। तो दोस्तों, ज़्यादा समय बर्बाद ना करते हुए आइए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, भारतीय पौराणिक कथाओं के अनुसार महाशिवरात्रि के दिन मध्य रात्रि में भगवान शिव शिवलिंग के रूप में प्रकट हुए थे। पहली बार शिवलिंग की पूजा भगवान विष्णु और ब्रह्मा जी द्वारा की गई थी, इसीलिए महाशिवरात्रि को भगवान शिव के जन्मदिन के रूप में भी जाना जाता है और श्रद्धालु लोग शिवरात्रि के दिन शिवलिंग की पूजा करते हैं। शिवरात्रि व्रत प्राचीन काल से ही प्रचलन में है। हिंदू पुराणों में हमें शिवरात्रि का उल्लेख भी मिलता है। शास्त्रों के अनुसार देवी लक्ष्मी, इंद्राणी, सरस्वती, गायत्री, सावित्री, सीता, पार्वती और रति ने भी शिवरात्रि का व्रत किया था। माना जाता है कि सृष्टि का प्रारंभ भी इसी दिन से हुआ। पौराणिक कथाओं के अनुसार इस दिन सृष्टि का आरंभ अग्निलिंग, जो महादेव का विशालकाय स्वरूप है, से उदय हुआ था। इसी दिन भगवान शिव का विवाह भी पार्वती के साथ हुआ था। साल में होने वाली बारह शिवरात्रियों में से महाशिवरात्रि सबसे महत्वपूर्ण मानी जाती है। भारत सहित पूरी दुनिया में महाशिवरात्रि का पावन पर्व बहुत ही उत्साह के साथ मनाया जाता है। कश्मीर शैव मत में इस त्योहार को हरिरात्रि और बोलचाल में हैरात या हैरत भी कहा जाता है। दोस्तों, समुद्र मंथन अमर अमृत का उत्पादन करने के लिए निश्चित थी, लेकिन इसके साथ ही हलाहल नामक विष भी पैदा हुआ। हलाहल विष में ब्रह्मांड को नष्ट करने की क्षमता थी और इसीलिए केवल भगवान शिव ही इसे नष्ट कर सकते थे। भगवान शिव ने हलाहल नामक विष को अपने कंठ में रख लिया था। जहर इतना शक्तिशाली था कि उनका गला बहुत नीला हो गया था। इस कारण से भगवान शिव नीलकंठ के नाम से भी प्रसिद्ध हुए। शिव को आनंद देने और प्रसन्न करने के लिए देवताओं ने अलग-अलग नृत्य एवं संगीत बजाए।
जैसे सुबह हुई, उनकी भक्ति से प्रसन्न भगवान शिव ने उन सभी को आशीर्वाद दिया। शिवरात्रि की इस घटना का उत्सव माना जाता है, जिससे शिव ने दुनिया को बचाया। तब से इस दिन भक्त उपवास करते हैं। उत्तर भारतीय पंचांग के मुताबिक फाल्गुन मास के कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी को महाशिवरात्रि का आयोजन होता है। इस दिन शिव भक्त मंदिरों में बेलपत्र, जल, दूध चढ़ाकर भगवान शिव की पूजा और व्रत करते हैं और रात्रि जागरण भी किया जाता है। पर दोस्तों, जैसे कि मैंने पहले भी बताया, शिवरात्रि बारह महीने में बारह बार पड़ती है, यानी हर महीने के कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी को शिवरात्रि कहते हैं। परंतु फाल्गुन मास की कृष्ण चतुर्दशी पर पड़ने वाली शिवरात्रि को महाशिवरात्रि कहा जाता है। वहीं इस बार महाशिवरात्रि 21 फरवरी को शुक्रवार को मनाई जाएगी। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार इस बार 59 इयर्स के बाद महाशिवरात्रि पर शश योग रहेगा। साधना की सिद्धि के लिए तीन रात्रियाँ विशेष मानी गई हैं। इनमें शरद पूर्णिमा को मोहरात्रि, दीपावली को कालरात्रि तथा महाशिवरात्रि को सिद्धिरात्रि कहा गया है। इस बार महाशिवरात्रि पर चंद्र शनि में मकर की युति के साथ पंच महापुरुषों में शश योग बन रहा है। आमतौर पर श्रवण नक्षत्र में आने वाली शिवरात्रि व मकर राशि के चंद्रमा का योग बनता ही है, लेकिन 59 इयर्स के बाद शनि के मकर राशि में होने से तथा चंद्र का संचार अनुक्रम में शनि के वर्गोत्तम अवस्था में शश योग का संयोग बन रहा है। चंद्रमा को कला तथा शनि को कालपुरुष का पद प्राप्त है। इस स्थिति में कला तथा कालपुरुष के युति संबंध वाली यह रात्रि सिद्धि रात्रि की श्रेणी में आती है। अब हम बात करते हैं दोस्तों महाशिवरात्रि के शुभ मुहूर्त के विषय में। हालाँकि यह जानकारी आपको भी हो सकती है। 21 तारीख को शाम को पाँच बजकर बीस मिनट में शुरू होकर के 22 फरवरी शनिवार को शाम सात बजकर दो मिनट तक रहेगा। अब क्योंकि शिवरात्रि है तो जो भी योग बनता है, जब आपका शुरू होता है मुहूर्त, उसके बाद उसके आठवें पहर में माना जाता है, जो कि 21 तारीख की रात्रि को ही माना जाएगा। अब दोस्तों बात करते हैं कि शिवरात्रि की जो पूजा की विधि है, हालाँकि आप सभी लोग करते आ रहे होंगे, फिर भी हम लोग बात कर लेते हैं। शिवरात्रि के दिन सबसे पहले सुबह स्नान करके भगवान शंकर को पंचामृत से स्नान करवाएँ। उसके बाद भगवान शंकर को केसर के लोटे, कई लोग आठ लोटे भी चढ़ाते हैं, पर आप अपनी श्रद्धा के अनुसार जल चढ़ाएँ।
इस पूरे दिन और रात को दीपक जलाकर रखें। भगवान शंकर को चंदन का तिलक लगाएं। बेलपत्र, भांग, धतूरा, तुलसी, जायफल, कमल गट्टे, फल, मिष्ठान, मीठान मिठाई यानी मिष्ठान यानी कि मिठाई, मीठा पान, इत्र व दक्षिणा चढ़ाएं। सबसे बाद में आप दूध का भी भोग लगा सकते हैं और उसका प्रसाद भी बांट सकते हैं। पूजा में सभी उपचार यानी कि सभी सामग्री चढ़ाते हुए ओम नमो भगवते रुद्राय, ओम नमः शिवाय रुद्राय संभवाय भवानी पतये नमो नमः मंत्र का जाप करें। अगर आपको इतने जल्दी में समझ में नहीं आया तो मैं दोबारा से रिपीट कर देती हूँ। मंत्र इस प्रकार है, जब आप बेलपत्र चढ़ाते हैं, फूल चढ़ाते हैं, फल चढ़ाते हैं, उस समय आप इस मंत्र का जाप करें। ओम नमो भगवते रुद्राय, रुद्र भगवान शिव को कहा जाता है। ओम नमः शिवाय रुद्राय संभवाय भवानी पतये नमो नमः। भवानी पतये भी भगवान शिव को ही कहा जाता है। भवानी यानी पार्वती, पतये यानी के पति, माँ पार्वती के पति को प्रणाम है, रुद्राय को प्रणाम है, रुद्र को प्रणाम है। ये सारे भगवान शिव के ही नाम हैं।